नमस्कार दोस्तों मैं भाशा और आप देख रहें न्यूस क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की आज आपके साथ इस कारेक्रम में मैं चर्चा करने जा रही हूँ अफ्रीका के एक एहम देश के बारे में जहां सिबिल वार फैल रही है फैल चुकी है और यह देश बहुत एह इसलिए है क्योंकि जिस तरह से सुडान से खबरे आ रही है वीडियो आ रहे हैं वह अंतराश्टिय कूटनीती को प्रभावित करने वाले हैं वह बता रहे हैं कि किस तरह से अफ्रीका का एक और देश दोबारा सिविल वार की तरफ बढ़ रहा है यहां पर लड़ाई चल ही है सेना और रैपिड सपोर्ट फोर्सेस के बीच एक तरफ हैं बुहरान जो सेना का नित्रतु कर रहे हैं और दूसरी तरफ हैं हैं मंती इन दोनों के बीच बहुत तगड़ा संगर चल रहा है जिसमें बड़े पैमाने पर जान माल का नुकसान हो रहा है और साथ ही साथ यह है जो बहुत एहम चिंता है कि इसके आसपास के देश चाहे इजिप्ट हो लीबिया हो इतोपिया हो साउस सुडान हो कीनिया हो इन तमाम जगों पर हिंसा फैल सकती है और एक एहम बात जिसका ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि अफरीका के तमाम देशों में जो सिविल और जैसी स्थितियां है इसका क्या रिष्टा है सामराजवाद से अमरीका से और यूरोप से क्योंकि बड़े पैमाने पर यहां पर जो संसाधन है उसकी लूट के लिए यहां पर कोलोनीज बनाई गई थी यहां पर अपनिदेश बनाए गए थे और आज की तारीख में रा अब्दुल के साथ अब्दुल आज हम बात करेंगे अफ्रीका महद्वीब के एहम देश सुडान के बारे में जहां से जो खबरे आ रही हैं वो विचलित करने वाली हैं बड़ा भीशन संखर्ष चल रहा है यहां पर दो जो शक्ती पुंज हैं उनके बीश टकराओ है करीब 180 लोग मारे जा चुके हैं 2000 करीब हताहत हैं यह बताइए दर्शकों को कि क्या चल रहा है सुडान में पिछले कुछ दिनों से सुडान में जो हो रहा है वो बेसिकली एक पैरा मिलिटरी फोर्स है एक अर्दसानिक बल है जिसको हम रैपिड सपोर्ट फोर्स कहते हैं और सुडान की जो आर्मी है उन दोनों के बीच में एक टकराओ है जो बहुत सारे मतभेदों के कारण है टकर से एक साथ देश की सत्ता चला रहे थे 2019 से तकरीबन सत्ता में है 2021 से तो बिलकुल इन ही के पास इन के पास सत्ता है जाहूंगी कि दरशक यह भी देखें तो आप देखें जैसे जनरल बुरहान जो आर्मी के चीफ है और जनरल हमती जो आरसेफ के चीफ है इन दोनों की इन साथ में थे लेकिन पिछले कुछ दिनों में जो एक पीस निगोशिशन चल रहा है एक वारता चल रही है कि कैसे मिलिटरी से सत्ता का ट्रांसफर कर दिया जाए नागरिक सत्ता के लिए उस में इन दोनों के बीच में मन बुटा हुआ और इस कारण से दोनों के फोर्सेज जो इनके जो लॉयल फोर्सेज हैं वो एक तरीके से आपस में लड़ाई कर रहे हैं कि कौन सुदान की सत्ता पे कंट्रोल करेगा और ये डिसाइड करेगा ये निर्मे करेगा कि सुदान का भविश से क्या हो हाँ और एक चीज़ मैं और चाहूंगी कि जिस तरह की वीडियोज आ रहे हैं जो बता रहे हैं कि बड़े पैमाने पर जो यहाँ पर सुदान की जो राजधानी हैं वहाँ पर जो शक्तिका सेंटर्स हैं उनको घेरिबंदी बहुत तगड़ी है और हमने ये भी देखा कि आ उनों शक्ति केंदर हैं ये अलग-अलग ढंग से इस समय देश को खीच रहे हैं नहीं एक तरीके से आप कह सकते हैं कि एक मनुवर होता है दुनिया में अपना एक इमेज बनाने के अपने लड़ाई को जस्टिफाई करने का उसको एक वैदता देने का तो जो हमती जो स्ट अपनी जो सत्ता है उसको स्थापित करें जब हम इस सब बातों का ध्यान रखना चाहिए कि जो स्टेटमेंट दिये जा रहे हैं सवे से में परहिमती के द्वारा उन स्टेटमेंट का कोई फेस वैलू नहीं है उसका कोई इंपोर्टेंस उतना नहीं है वह पर हाँ आगर आ सुडान का जो अंतरास्ट है हवाई अड़ा है उसके उपर लड़ाई चल रही है सुडान की सेना इनफेक्ट उस पर बंबारी भी कर रही है एर फोर्स के इस्तमाल से और देश के बाकी हिस्सों में भी जहां पे भी आरेसेफ का कुछ कंट्रोल है जैसे आपने जो पिछले की है उन इलाकों को चिन्हित करने की जहां लड़ाई बहुत तगड़ी है बहुत संगर शल रहा है और खास तोर से उसके केंद्र में यह इलाका है खार्तुम जो की सुडान की राजधानी है इसके अलावा भी बाकी जवहों पर संगर चल रहा है दोनों ताक्तें दोनों त दिखाया भी दर्शकों को उससे लग रहा है कि लड़ाई बहुत तगड़ी है। मुख्यत देश के फस्चमी हिस्से में हो रही है जिसको हम आदमतर पर दारफूर का रीजन कहते हैं। सुडान की सेना लड़ाई कर रही थी वो उसको कहा जाता था कि वो अलगाववादी ताकत है। वो सुडान में एक तरीके से ट्राइबल, सुडान को ट्राइबल के हिसाब से जन जाती है, आदार पर बाटना चाहती है। तो उसको लेकर जो लड़ाई चल रही थी उसमें जो सुडान की सेना के पक्ष में जो लोग लड़ रहे थे। उन्हें के एक समावेश से, उन्हें के मिलने से एक RSF की सापना हुई। तो RSF का जो कई एक समर्थन है, जो समर्थन जो जादा बड़ा है, वो देश के पश्चमी हिस्से में है। और इसलिए वहां भी लड़ाईयां चल रही है। काफी तगड़े लड़ाईयां हैं यहां लेकिन एक बात जो बहुत साफ दिखाई दे रही है कि सुडान में जिस तरह से अंतराश्चिय ताक्ते और खास तोर से अमरीका के हित हैं क्योंकि हमें यह भी दर्शकों को बताना बहुत जरूरी है कि सुडान का विभाजन हुआ, साफ सुडान अलग हुआ, वहां पे जो एक लीडर थे उनको हटाया गया और उसके बाद से दोहजार तेईस तक, दोहजार एकिस में यह सत्ता आई, दोहजार उननेस में हटाया दोहजार एकिस में फिर इन दोनों शक्तियों ने हाथ मिलाया, लेकिन शांती नहीं आई, लगातार संखर्ष बना हुआ है, और ऐसा लग रहा है कि यह जो संखर्ष है, इस संखर्ष के भी कुछ अंतराष्टियतार ज़रूर जुड़े हुए है, बिलकुल, अगर आप दे दुबई के तरफ से समर्थन भी है, राष्ट्र अमिरात की तरफ से, दुबई जिसको हम आप तोर पे आम जनता है, जिसको समस्ती है दुबई के हिसाब से, तो वो एक उसका समर्थन है, इसके अलावा जो बुरहान है, बुरहान को अफकोर्स युएस के अलावा जितने भ यह लडाई चल रही है अफ्कोस उसका एक ऐक अंतरास्ट्रीय कॉंटेक्स्ट भी है और अगर आप देखें में कैसे कुछ जो छेतर के अफiciency के कुछ जो झाल देश हैं जो सीदे तौर पर प्रभावित होते हैं उनको लगता है कि होने के संभावना है, जैसरे करने केibel आगे आजिने लुक्त यह कहा यह सारे देश कोशिश कि है। अभी पहल है अभी कितना सफल होगा हम उनहीं कह सकते कि इन दोनों के बीच में यानि बुर्हान और हिमती के बीच में जो लड़ाई चल रही है उसको रोका जाए क्योंकि अगर यह लड़ाई कंटिनियूर है कि सुडान का जो महत्व है अफरिका में सबसाहरन अफरिका में वह बहुत जादा महत्व है उसमें और अगर यह लड़ाई चलती रही तो इसका छेत्रिय तोर पर इसका विस्तार होने की संभावना है तो उसको रोकने के लिए इस आशंका को खतम करने के लिए ताकि हिंसा और इलाकों में ना बढ़े तो कि लीबिया भै नहीं हम सब जानत नहीं है और बाकी जो प्रयास हैं वहाँ पे सांतिय स्थापित करने की वह भी कुछ खास सक्सेस्फुल नहीं रहें अभी तक जी देखना होगा कि सुडान की जो लड़ाई है यह किस तरह से किस दिशा में लेती है क्योंकि संघर्ष तो बहुत तगड़ा है ऐसा लग रहा हुआ की हिमती और बॉर्हान के बीच में जो पछले चार सालों से कम सात में मिल कर देश की सत्ता चला रहे थे जबसे अमर अलबशीर को हटाया इन्होंने सा ओराए हुआ और ड़्छ आए आरह तो श्वत के लुए आटे जो चो कि दोनों आपस में लड़ने लगे तो उसक तो सुडान की एक सेना है。 और वहां पे दुनिय भरे देशों के प्रशर में रहां एक वारता चल रही है, जिसमें ये कोशिश की जा रही है, कि सेना से सत्ता का चाहर हो करके, सिविडियों के के हाथ में एक किसी भी तरह का एक लोगतंदर की अस्थापना किया जाए यह एक निगोशेशन चल रहा है जब तो उसमें क्या है कि सेना चाह रही है सुडान की सेना चाह रही है बुरहान जो इसको लीड कर रहे है और वो देश के डिफॉल्ट डिफैक्टो प्रसिडंट भी अस्तित्तो है उसको खतम कर दिया जाए और तकरीम 11 अप्रील को कुछ इस दिशा में प्रविति नहीं जो वारता का डेडलाइन तै किया गया था कि 11 अप्रील तक यह सारी चीज़ें तै कर ली जाएंगी और उसके बाद से सत्ता का हस्तान तरण जो है वो नागरिकों के हा आर्मी में सामिल कैसे किया जाएगा और कितनी जल्दी किया जाएगा हिमती चाहते थे कि उनको कम से कब 10 साल का समय दिया जाए इसके पीछे का कारण क्या है इसके पीछे कारण यह है कि RSF जो है एक बहुत ही मजबूत अर्दसेना बल है उमर अलबशीर का समर्थन से बना उन्होंने शुरू किया और वो बहुत दिनों तक एक तरीके से उनका परसनल गाड के तौर पे वो काम करते रहे उनके बिहाप में देश के पश्चमी हिस्सों में लड़ाईयां लड़ी इसके उपर बहुत सारे अर्ट्रोसिटीज करने का आरोब भी लगा, हुमन रैड व आर्थिक हित है तो यह चाहते हैं हिमती और आरेसफ के जो बाकी लीडर हैं वो यह चाहते हैं कि उनका जो आर्थिक हित है वो उसको सनरक्षित रखा जाए और अगर वो आर्मी में मिला लिया जाएगा जल्दी से जल्दी तो उनका आर्थिक हित पर नेत्रत भी उनका चला है इजिप में भी मिस्र में भी जो आर्मी है उसका बहुत ही इंपोर्टेंट एकोनामिक आर्थिक एक तरीके से सम्राज्ज है और वो उसको छोड़ना नहीं चाहती वो एक कारण रहा 2011 में जो एक्सपेरिमेंट हुआ जो फेल हो गया अरब स्प्रिंग के बाद तो उसका पीछे भी एक खास कारण वही रहा वही चीज़ सुडान में भी हो रही है कि अगर नागरिकों के हाथ में सत्ता हस्तांतरित कर दी जाए तो उसके बाद जो परामिलेटरी फोर्सेस का आर लबी है कि उनका आधिपत्य बना रहे और खास करके उनके जो आर्थिक हित हैं उसको सनक्षित किया जाए और जब तक यह चीज़ नहीं होगा तब तक इस तरह की लड़ाईयां अगर अगर मान लीजिए आज कुस दिनों के लिए सीसफायर लागू भी हो जाए वो आगे भी ऐसी संभावना बनी रहेगी कि ऐसी लड़ाईयां होती रहे एक आखरी चीज मुझे जो लगता है दर्शकों तक पहुशनी चाहिए कि हम जिस महाधवीब की बात कर रहे हैं अफरीका की अफरीका की खासियत यह है कि हम और आप जो भारत में हैं और तमाम लोग जो ती कितना रिसोर्स रिच इलाका है यह यहाँ पर इतनी अकूद संपता है प्राक्रितिक जिसका दोहन करने के लिए अमरीका और फ्रांस और तमाम जो इंपीरियल फ्रोर्सेज हैं वो रही और इनके पीछे जिस युद्र की हम बात कर रहे हैं मुझे लगता है कि आप भी इस सकते हैं यहां पर भी वही इस्थिती है सुमालिया में है सुमालिया में है कीनिया में है युगांडा की खबरें हमारे सामने आती रहती है तो ये जो संघर्ष है तो कि लीबिया तो दुनिया ने देखा कि किस तरह से गदाफी जो की बचा के चल रहे थे लीबिया को अपसे एहम देश पूरे इस महादवीब का है वहाँ पर उनको गिरा के पूरी हिंसा में ढखेल दिया गया अब सुडान अगे जैसे आपने कहा कि ये पूरा अफरिका महादीब जो है वो संसादनों से भरा हुआ है और इसके कारण क्या है कि सामराजवाजी ताक्ते हैं खास करके जो इनटे स्टेट्स अफ अमेरिका है या पुराने जमाने में जो येरोपियन देश थे फ्रांस हो ब्र अभी भी बहुत सी जगव पर फ्रांस उनकी जो करेंसी है वो फ्रांस से जुड़ी हो इसके पीछे जो मुख्य कारण यही था कि यहां पर संसादन है और उन संसादनों को उनके विकास के लिए उन्होंने सोचा कि जरूरी है और वो कैसे इसको गारंटी कर पाएंगे तो उसके लिए उन्होंने इन देसों में जहां भी लगा कि उनμηी का एक ऐसा कोई direction है, जो वो प्रभावित कर सकते हैं, जिनको वो अपने पक्ष में कर सकते हैं, चाहे वो पैसे के थुरू हो, चाहे वो डराखे हो जाहे वो कुछ और तरीके से हो, उन्होंने वैसा किया, और इस इस लड़ाई में जो प्रो समराजवाद के पक्ष में लागते थी अपकोर्स उनको अमेरिका से या उरूपिन कंट्री से बहुत जादा हथियार और पैसे की सप्लाई होता रहा और इसके कारण से वो कर दुनिया के नजर में बरबर बने रहे बस और ये दुनिया को लगा कि कि ये पूरे अफ्रिका के लोग से वापस में लड़ते हैं ये पिछले लोग हैं यहाँ पर कबिलाई लड़ाई है तो सारा का सारा जो तस्वीर दुनिया के सामने जाती रही कि कभिलाई मांसिक्ता के लोग हैं जो आपस में लड़ा रहे हैं मारकाट चल रही है हिंसा चल रही है लेकिन उसके पीछे जो मुख्य कारण है वो संसादनों के लिए समराजवादी दखल है सुडान में भी जो निकल के आया उभर के आया जो इस तरह के समराजवादी दखल को गलत मानने लगा और उसके खिलाफ लड़ाई करने लगा तो इसके इस लड़ाई को हम जब दुनिया के परिपक्श में देखेंगे तो लगेगा कि सुडान जैसे आपने कहा कि ये कभिलाई लोग हैं आपस में कभी शांती से नहीं रह सकते हैं हमेशा एक दूसरे के साथ लड़ते रहते हैं और उस लड़ाई को रोकने के लिए अमेरिका को या दूसरी समराजवादी दख्तियों को बार बार दखल करने की जरूरत है तो एक तरीके से दखल की राजनिती को वैदता परदान किया इस तरीके की लूट ने और इस तरह के कॉन्फिक्ट ने जो समराजवादी सकती होने समय समय पर बनाया जी बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों एक बात बिल्कुल साफ है कि अंतराश्टी कूटनीती में एक देश और खासतोर से यहां जिसकी हमने चर्चा की सुडान 2023 में दुबारा सरकार भंग होने के कगार पर है और सता का संघर्ष बहुत तीखा तेज हो गया है सवाल बहुत सीधा सा है कि इन तमाम देशों को आपस में भिडाना लडाना हथियार महिया कराना और लगातार दुनिया के सामने यह तस्वीर पेश करना कि यह तमाम देश अपने आप अपना शाशन नहीं कर सकते यह किसे फायदा पहुचाता है निश्चित तोर पर यह उन ताक्तों को फायदा पहुचाता है जो अफरीका सहित तमाम तीसरी दुनिया के देशों पर अपना शाशन सीधा या परोक्ष स्थापित करना चाहते हैं शुक्रिया झाल झाल